कई बार कई लोगों के साथ एक समस्या देखी जाती है। उनके शरीड पर जगय जगय गाठे पड़ जाती हैं। इस इस प्रकार के मस्त। से या इस प्रकार की जो आपकी गाठे हैं इन से निजात पाने का क्या कोई ऐसा तरीका है बहुत ही सस्ता तरीका बहुत ही असान तरीका तो इस विशय को लेते हुए मैं आज आपके सामने एक ऐसी दिव्या मेडिसीन होमेपैथी में है जिसे शेयर करना चाहता हूं जिसे ब गांठ एवं मस्से इत्यादी से मुक्ति पा सकते हैं हमेशा मेशा के लिए होता क्या है कि हम लोग कई बार गांठ के इलाज के लिए या इन मस्से के इलाज के लिए हम क्या करते हैं कि कई बार इनको ऑपरेशन करवा लेते हैं सर्जिरी से इनको निकलवाने की कोशिश करत तो इस परकार की बीमारीों से निपटने के लिए ताकि वो दुबारा आपके शरीर में ना बनें आप चाहें तो होमेपैसी में थूजह उसिडेंटलिस का यूज़् कर सकते हैं या फिर थूजह की जो क्रीम आती है उसका भी आप प्रियोग कर सकते हैं आपको इसका प्रियो करने की विदी बहुत सरल है, आपको क्या करना है कि 20 बूंदे थूजा की ऑसिडेन्टलिस्ट जो आपकी डॉप है उसकी ले लेनी है आधे कप पानी में और इसके बाद इसको पी लेना है, आपको इसी चीज को एक बार सुबह करना है, एक बार दोपहर में करना है, एक बार शाम को करना है, और इस चीज को करते रहना है छे महीने तक, इसके साथ साथ आपका जो एरिया जहां पर मस्ता है या फिर जहां पर गाठे पड़े हुई हैं, वहाँ पर जो थूजा की जो क्रीम आती है ह होमेपैथी में उसे लगा लेना है सुभे और शाम इस चीज़ को भी आपको 6-7 महीने तक कम से कम करना है क्योंकि होमेपैथी जो दवाइया है या अयर्वेधिक जो दवाईया है थोड़ा slow असर करती है थोड़ा दीरे से असर करती है लेकिन असर पूरा करती है हमेशा के लिए करती है आप एक बार इसको प्रियोग करके देखिए छे-सात महीने निश्चित आपको लाब होगा और वो लाब ऐसा होगा जो आपके साथ हमेशा रहेगा आपके लिए वीडियो तक के लिए इंतजार करें तब तक के लिए नमस्कार मित्रों जैबरत वर्ष यजियो देखिए